हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। मैं कैंडिडेट मास्टर vinod sharma। आज हम लोग इस italian game, Italian opening या giuoco piano का पार्ट थ्री लेकर आए हैं। इसके पहले दो पार्ट ज़रूर आपने देखे होंगे, काफ़ी अच्छे रिस्पॉन्स आपकी तरफ से आए हैं। आज हम इसे कंप्लीट कर लेंगे यहाँ पर, और इसके साथ ही सारे पार्ट्स को मिला के आगे हम एक क्रैश कोर्स टाइप का भी इसमें ऐड करेंगे, सो आप उसे भी पूरा देख सकते हैं और इस वीडियो को देखेंगे। तो इसमें आज हम लोग क्लोज इटालियन के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले एक बहुत ही बेहतरीन सा ट्रैप जो यहाँ पर आने वाला है उसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं और शुरू करते हैं उस ट्रैप को। और बहुत ही बेहतरीन ट्रैप है, काफ़ी यूज़फुल है। इसके बाद हम क्लोज वेरिएशन की तरफ जाएंगे। यहाँ पर आ, खेलने का ऑप्शन जो इनके पास है, E four, E five, knight F three, knight C six, bishop C four, bishop C five, D three, D six, ये क्लोज वेरिएशन है। इस पर ही हमारा यहाँ आज फोकस रहने वाला है। सो सारी लाइन जो है जो कि मॉडर्न डेज में आजकल खेली जा रही हैं, इवन दो कार्लसन, आनंद, आ, सभी प्लेयर जो आजकल खेलते हैं यहाँ पर, उनकी ये फेवरेट लाइन है क्योंकि इसमें काफ़ी कुछ रुई लोपेज जैसा होता है और काफ़ी इंटरेस्टिंग वेरिएशन है, काफ़ी मौका मिलता है सभी प्लेयर्स को। सो इसीलिए ज़्यादा खेलने देखने के लिए मिलती है आजकल ये। Castles, so knight F six, bishop G five. यहाँ पर वाइट ने काफ़ी जल्दी बिशप जी फाइव कर लिया है। वैसे इसे सी थ्री की तरफ खेलना चाहिए था और कैसल के लिए मोस्टली जो है दोनों प्लेयर वेट करते हैं। तो यहाँ पर वाइट ने ब्लैक ने खेला है H six and bishop H four. ये मूव क्लियरली गलत है क्योंकि यहाँ पर जी फाइव के बाद ये बिशप जो है प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा है। आप देख सकते हैं कि सारे डार्क स्क्वायर्स पर ही पॉन है, सो ये बिशप जो है प्रॉपरली वर्क नहीं करेगा। यहाँ पर इन्होंने बिशप जी थ्री खेला है। सो यहाँ पर बहुत ही शानदार मूव जो है, बहुत ही बढ़िया कॉम्बिनेशन यहाँ पर इन्होंने खेला है, that is a H five. H five खेलने से अब एच फोर करके आप इस पीस को ट्रैप कर सकते हैं। तो इन्होंने खेला है नाइट जी फाइव। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एफ सेवन पर अटैक है, बट ये होने के बाद भी बहुत ही शानदार कॉम्बिनेशन लग रहा है। पिन का इससे बेहतरीन इस्तेमाल आपको शायद देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो एच फोर गुड मूव, अपना रुक और क्वीन पर नाइट फॉग इन्होंने इनवाइट किया है, बट इसके बाद भी ये यहाँ पर काफ़ी प्रेशर डाल सकते हैं। तो देखते हैं कि कैसे डलेगा। H into G three, then knight into D eight. As usual हर प्लेयर चाहेगा कि यहाँ पर इसे ही मारा जाए, बट आप देख सकते हैं कि एच फाइल ओपन हो चुकी है। ये बिशप भी किंग साइड में देख रहा है, ये पॉन काफ़ी प्रेशर डाल रहा है, कुछ और पीसेस की हमें ज़रूरत है। तो इन्होंने बिशप जी फोर खेला है और अपने इनकी क्वीन पर अटैक किया है। So queen D two as usual, so knight D four, ये गुड मूव है। यहाँ पर जो है नाइट एफ थ्री का थ्रेट लगा हुआ है।
और आप देख सकते हैं कि मैट बचना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा, इधर अनअवॉइडेबल मैट लगने वाली है। सो, इन्होंने खेला है नाइट सी थ्री और अब आप देखिए कि किस तरीके से ये मैट हो रही है। सो, बहुत ही शानदार तरीके से नाइट एफ थ्री इन्होंने खेल दिया है, then G into F three and bishop into F three, G into H two हो रहा है और अगर आप इसे मारते हैं सो रुक एच वन से जो है चेकमेट हो रही है। सो ये था पूरा का पूरा ट्रैप। ये कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। यहाँ पे एक और ऑप्शन है जो हम देख सकते हैं कि नाइट सी थ्री की जगह ये यहाँ पर थर्टीन मूव पर एच थ्री भी खेल सकते हैं, बट स्टिल ये सर्वाइव नहीं कर पाएंगे क्योंकि knight E two check, then king H one और फिर एक बहुत ही ब्रिलियंट मूव यहाँ पर आ रहा है, that is a rook H three, then G H three and bishop F three. तो बहुत ही शानदार तरीके से मैट हो गई है। चलिए इस वेरिएशन को यहीं पे एंड करते हैं और नेक्स्ट वेरिएशन देखते हैं जो कि इनको प्रिपेयर करना काफ़ी ज़रूरी है और मोस्टली हमारे ये सीरीज बिगनर्स और इंटरमीडिएट प्लेयर्स के लिए है। सो, कैसे इस ओपनिंग को खेला जाए, how to play chess openings, क्योंकि बिगनर्स और इंटरमीडिएट प्लेयर्स को काफ़ी मुश्किल होती है, तो उन्हीं मुश्किलों को हमने सॉल्व करने की कोशिश की है। सो, इसका जो नेक्स्ट वेरिएशन है इसमें हम लोग बात करते हैं कि कुछ इस तरीके की पोजीशन होने वाली है। So E four, E five, knight F three, knight C six, bishop C four, bishop C five, D three, D six. So ये हमारे लास्ट गेम में भी खेला गया था। कैसल, सो नाइट एफ सिक्स। इस बार वाइट ने ज़्यादा बेहतर मूव खेली है, H three, then H six, then A three और इस बिशप के लिए रास्ता बना लिया है। साथ ही फ्यूचर में ये बी फोर चल के इधर क्वीन साइड में थोड़ा सा स्पेस भी गेन कर सकते हैं। तो castles, knight C three and bishop E six, bishop into E six, F into E six. यहाँ पे पॉन जरूर डबल हो गया है पर ये पॉन सेंटर की तरफ आया है, डी फाइव स्क्वायर को प्रॉपरली इसने कंट्रोल किया हुआ है। सो कोई भी इन्हें खतरा नहीं होगा और कोई भी मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ेगा, बल्कि ये इस एफ फाइल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। सो नाइट ए फोर तुरंत ही इस बिशप को लेने की आ, कोशिश की है वाइट ने। Bishop B six, then pawn to C three. इस बिशप को कभी भी मारा जा सकता है। डी फोर स्क्वायर को कंट्रोल कर लिया है ताकि फ्यूचर में नाइट यहाँ पर ना आए। देन क्वीन ई एट। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग आइडिया है इसको किंग साइड में लाके प्रेशर डालने का। So knight into B six, A into B six and queen E two. So यहाँ पर इक्वल दी गई है पोजिशन। आप लोग जो है इसकी और प्रैक्टिस कर सकते हैं, इसमें प्रैक्टिकल गेम्स खेलिए एंड uh, कुछ और अगर वेरिएशन दिखते हैं या कुछ मूव्स uh, जिनमें आपको डाउट लगता है तो आप मुझे पूछ सकते हैं। चलिए इसका लास्ट वेरिएशन हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं किस तरीके से खेला गया है। सो फिर से शुरू करते हैं। E four, E five, knight F three, knight C six, bishop C four, bishop C five, D three, D six, then C three. ये है सबसे ज़्यादा खेले जाने वाली पॉपुलर लाइन जो आज के समय में बहुत ज़्यादा खेली जा रही है और यहाँ पर दोनों ही साइड्स को काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट वेरिएशंस हैं, बट हम लोग यहाँ पर ऐसी मूव देखेंगे कि इन जनरल वे हम किसी भी वेरिएशन को टैकल कर सकते हैं। So knight F six simple development कर रहे हैं दोनों player, castle then A six. Bishop के लिए रास्ता बना लिया है, साथ ही साथ बी फाइव करके इस स्पेस भी गेन किया जा सकता है। तो ए फोर वाइट भी इधर स्पेस गेन कर रहा है। Then bishop A seven as usual, so rook E one, bishop E three future में हम खेल सकते हैं और इस डेंजरस बिशप को एक्सचेंज कर सकते हैं। So castles H three, bishop G four को अवॉइड किया, एच सिक्स इन्होंने भी बिशप जी फाइव को अवॉइड किया, then knight B D two. So ये एक स्टैंडर्ड प्लान है जो आ, कुछ इस तरीके से एफ फाइव पे नाइट को ले जाने का है। साथ ही आप देखेंगे कि knight F one then bishop E three आके इस बिशप को भी, जो कि बहुत ही डेंजरस है, एक्सचेंज करने का प्लान है। So rook E eight then pawn to B four. Rook E eight का मीनिंग ये है कि ये डी फाइव करने के लिए रेडी हो रहा है। सो ई फाइव पे एक एक्स्ट्रा सपोर्ट चाहिए, इसीलिए जो है इन्होंने आ, ऐसा किया है। और यहाँ पर बी फोर के बाद इन्होंने खेला बिशप ई सिक्स और अकॉर्डिंग टू ओपनिंग थ्योरी ये पोजीशन इक्वल है। तो जैसा कि हम लोगों ने बताया था आपको पहले ही कि ये हम लोग 10 से 15 मूव्स तक देखेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इक्वल है और बेसिक जानकारी जो है आपको दी जा चुकी है यहाँ पर। अब इसमें आप गेम खेलिए और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए कि आप उस गेम में जीते या हारे, और ये वीडियो आपको कैसा लगा ये भी ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।